हेलो स्टुडेंट्स वेलकम इन माई वीडियो आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं देवी क्लास 5 का मैस यूनिट 4 का वर्क्षीट नमबर 13 इससे पहले के सारे वर्क्षीट में करा चुके हैं इसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा च सब्सक्रिप्शन में करते हैं तो इसका स्टेटमेंट हम इस प्रकार से लिखेंगे लेंथ आप दरीबन फाइफ और इसको पहले हम इंप्रॉपर में करते हैं 5525 प्लस 3 28 वाइफ मीटर हो गया मारा यह नमबर ऑफ इकोल पीस फॉटिन सो लेंथ ऑफ इच पीस तो लेंथ ऑफ इच पीस क्या होगा हार 28 वाइफ में से हम 14 को डिवाइड कर देंगे आप इसके नीचे कुछ नहीं है तो मॉन लिखेंगे आप इसे डिवाइड करते हैं चलिए 28 वाइफ डिवाइड करने हम पहले इसको मल्टिप्लाइए में गर्वर्ट करेंगे और इसका रेसी प्रोकल कर देंगे ओके फॉर्टिन बंजा फॉर्टिन टूजा 28 तो महारा एंसर आ गया तू बाइफ फाइफ मीटर यह आपका इंसर हो गया तू बाइफ मीटर करेंगे तो नहीं करेंगे तो उसका जो प्रोडक्ट अबया वह नाया तो उन में से अगर एक फ्रेक्शन टूबा टू होल वन बाई सेवन है तो दूसरा क्या होगा दूसरा क्या करेंगे हम इसको डिवाइड कर देंगे तो यह इच्छी नाइन से 9 को हम वाल यह वाइद से डिवाइड करतेंगी तो मारा एंसर आ जाएगा तो चलिए देखिए इस को सब्सक्राइब में दप्रोड़क्ट ऑफ टव तूफ एक्षिंस डिवाइड क्या है 9 है और इसमी से वन क्या हमारा थू ओलबै सेवन है इसको हमें से लिए सेवन टूजब फॉर्टिन प्लस वन फिफ्टिन बाई सेवन है तो सो अधर प्रेक्शन इस नाइन डिवाइड बाई फिफ्टिन बाई सेवन अब इसको होना इसे लिखेंगे मल्टिप्लाई में करके सेवन बाई सु कैंचल कर लेंगे और फिफ्टिन यह मं डू November अगए स ओम आगे होगे तो पॉर्ड ट्वैंटी होता है पसेथे और तो नमत एंसर हो हो गया है कि सेकेंड प्रेक्शन इमारा क्या होगा हुम मरा फॉरओ फोरी कुल 1 बाई 5 a इससे लिए टेक्स वन बैस टूमने सब्सक्राइब को लगता है हम निसीचा करने में लुट्सक्राइब समय टीटिस्स को अब्टिपलाय करने में मैं पटॉधा तो फोर आवर में बनने में कितना टाइम लगे तो सबसे पहले हम इस hour को क्या करेंगे minutes में convert कर लेंगे ताकि हमें same unit से multiply and divide करने में किसी को भी multiply करते हैं तो same unit से करते हैं तो 1 by 4 को हम hour में convert करने के लिए इसमें 60 का multiply करतेंगे तो चलिए इसे solve करते हैं time taken to cook 1 डोसा तो 1 डोसा बनने में कितना लगा 1 by 2 minute लगा तो number of doses can be cooked in 1 by 4 hour 1 by 4 hour याने की 15 minute कैसे देखिए 1 by 4 को जब हम 60 से multiply करेंगे इसको minute में convert करने के लिए 4 1 जा 4 4 15 जा 60 तो हमारा 15 आता है ओके तो यहां पर 15 minutes हो गया तो कितना time लगेगा 15 में हम divide कर देंगे 1 by 2 को इस तरह से मारा हो जाएगा 15 multiply 2 by 1 तो हमारा answer हो जाएगा 30 30 minutes हमारा time लगेगा इस तर्टी डोसाज हमारा इतने में बनेगा ओके कुशन नमबर डी सीटल है वन होल 3 by 4 kg ऑफ स्वीच सिदल के पास इतने के जिस्वीट है सी डिस्ट्रिबूटर वन बाइफ ओर के जी टू इच ऑफ हर फ्रेंट्स उसने अपने हर एक फ्रेंट्स को इतना दिया और वेनश ऑल शीरचे क्या हो गयी फिनीस योगए खतम होगै तो सीक्ति हो इसने फ्रेंट्स को स्ट्रिवियट कि इसके लिए हम इसमें से पिपाइब करेंगे हम कि sustainability को हम impacting से ह completion करेंगी तो इसको ऐसे लिख लेंगे हम 4 1 जा 4 प्लस 3 7 by 4 kg Each of our friends got 1 by 4 kg So number of friends 7 by 4 divided by 1 by 4 इसे solve कर लेते हैं 7 by 4 multiply 4 by 1 4 से 4 cancel हो गया हमारा answer आ गया 7 उसके 7 friends को उसने distribute किया Next question नमारा है A pile of class 5 mathematics books has thickness of 14 whole 2 by 5 cm यानि कि class 5 maths books का एक pile यानि एक bundle है और जिसकी मुटाई कितना है 14 whole 2 by 5 cm है if each book is 1 whole 1 by 3 cm थिक अनि अगर एक book इतने cm थिक है तो find how many books make up the pile तो आपको पता करना है इस pile में कितने book हैं तो हम क्या करेंगे इसे डिवाइड कर देंगे इससे तो चली solve करते हैं देखो बच्चों ऐसे लिखना है आपको थिकनेस ओफ ए पाइल ऑफ बोक्स 14 whole 2 by 5 cm यह मारा क्या हो जाएगा 14 5 जा 70 प्लस 2 72 by 5 cm ओके थिकनेस ओफ आपको एक बोक का थिकनेस कितना है 1 whole 1 by 5 cm सो टोटल नंबर ऑफ बोक्स इस इक्वाल टूमारा जाएगा 72 by 5 divided by इसको भी देखे कर लेते हैं 5 जा 5 प्लस 1 6 by 5 cm ओके यह हमारा हो जाएगा 6 by 5 cm अब इसे हम डिवाइड कर लेंगे 72 by 5 multiply 5 by 6 तो 5 से 5 हमारा कैंसल हो गया 6 बन जा 6 और 12 6 जा 72 तो मारा एंसर कितना गया 12 यानि कि 12 बुक्स उस पाइल में हैं यह आपका एंसर हो गया और यह वर्क्षीट भी कंप्लेट हो गया थैंक्यू फूर वाचिंग